हेलो प्यारे बच्चों, फिर एक नई वीडियो में आपका स्वागत है। बच्चों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, यदि आप भी बिहार से हो और डीएलएड एंट्रेंस एग्जाम 2024 में देने वाले हो, तो बहुत सारे बच्चों के मन में एक सवाल उठ रहा है कि सर मेरा सरकारी कॉलेज में अगर नाम लिखाता है तो कितना पैसा खर्चा होगा, या यदि मुझे अगर प्राइवेट कॉलेज में नाम लिखाना होगा तो मुझे कितना पैसा खर्चा होगा, या मैं सरकारी कॉलेज में लिखाऊं या मैं प्राइवेट कॉलेज में लिखाऊं, ठीक है ना। तो ये वीडियो आपके लिए, इस वीडियो को आप लोग पूरा वॉच करिएगा, है ना, आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। देखिए, सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सरकारी और प्राइवेट कॉलेज की। तो आप ऐसे समझिए, पूरे बिहार में, है ना, डीएलएड जितने भी कॉलेज है, प्राइवेट हो या सरकारी हो, उस सभी कॉलेज में पूरा कुल सीट मिला के तीस हज़ार सात सौ सीट है, ठीक है ना। दो हज़ार तेईस में, दो हज़ार बाईस में पूरा सरकारी और प्राइवेट कॉलेज में सिर्फ तीस हज़ार सात सौ सीट थे, ठीक है ना। बट दो हज़ार चौबीस से दो हज़ार छब्बीस के सेशन में सीट बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा वो नहीं कहा जा सकता है। अगर नहीं बढ़ेगा तो तीस हज़ार सात सौ तो हंड्रेड परसेंट रहेंगे ही रहेंगे, अगर बढ़बो करेंगे तो पाँच सौ हज़ार सीट बढ़ेंगे, उससे ज़्यादा तो सीट बढ़ेंगे नहीं, है ना। तो आप ऐसे समझिए कि आपको सरकारी कॉलेज में अब आएगा तो कितना, है ना, पैसा खर्चा हो जाएगा। तो ऐसे समझिए, अगर आपको सरकारी कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो सबसे पहली बात है कि आपको थोड़ा बेहतर नंबर लाना होगा, क्योंकि पूरे बिहार में सरकारी कॉलेज में दो हज़ार तेईस से दो हज़ार पच्चीस के सेशन के लिए सिर्फ इक्यानवे सौ सीट था, नौ हज़ार एक सौ समथिंग, ठीक है ना। और प्राइवेट कॉलेज में तो बहुत सारे सीट होते हैं, ठीक है ना। तो अगर आपको सरकारी कॉलेज में अगर नाम आपको लिखाना है तो सबसे पहली बात है, आप किसी भी कैटेगरी से हो ना, अगर आर्ट्स में हो या उर्दू वाले हो, तो आर्ट्स या उर्दू वालों का कट ऑफ साइंस की तुलना में, है ना, थोड़ा सा कम जाता है, सात दस नंबर कम जाता है। अगर आप साइंस से हो, अगर आप किसी भी कैटेगरी से हो, एससी हो, एसटी हो, है ना, या ओबीसी हो या जनरल हो, अगर साइंस से रहिएगा या कॉमर्स से रहिएगा तो थोड़ा आपका कट ऑफ, है ना, आर्ट्स वालों की तुलना में थोड़ा बढ़ेगा। हाँ, लेकिन उर्दू वालों को थोड़ा कट ऑफ कम रहता है, ठीक है। अब बात करते हैं कि सरकारी कॉलेज में एडमिशन का कितना खर्चा होता है। देखिए, आप किसी भी कॉलेज में नाम लिखाइए, सरकारी में लिखाइए या प्राइवेट कॉलेज में लिखाइए, है ना, दोनों का मान्यता बराबर है। लेकिन सरकारी कॉलेज में अगर आप नाम लिखाते हैं तो थोड़ा सा पैसा आपको वहाँ पे बहुत कम लगता है। अगर आप प्राइवेट कॉलेज में नाम लिखाते हो तो आपको वहाँ पे पैसा बहुत ही ज़्यादा लगता है, ठीक है ना। चलिए अब बात करते हैं कि सरकारी कॉलेज का फ़ी कितना है। देखिए, तो सरकारी कॉलेज हो या प्राइवेट कॉलेज हो, दोनों जगह दो साल का ही कोर्स होता है, ठीक है ना, सिर्फ दो साल का कोर्स होता है। आप किसी भी कॉलेज में नाम लिखा लो, प्राइवेट में लिखा लो या सरकारी में लिखा लो, आपको दो साल का कोर्स है, है ना, आपको दो साल वहाँ पे मतलब करना पड़ेगा कोर्स। अब बात करते हैं कि सरकारी कॉलेज में आखिर पैसा लगता है कितना। देखिए, तो सरकारी कॉलेज में दो तरीका का पैसा लगता है। पहले तो आपका दो साल का कोर्स है, है ना, तो फर्स्ट ईयर में अलग पैसा लगता है, सेकेंड ईयर में अलग पैसा लगता है। अब बात करते हैं हम लोग सबसे पहले कि फर्स्ट ईयर में कितना पैसा लगता है। सबसे पहले आपका नामांकन आ जाएगा जिस कॉलेज में, अगर आप मान लो सरकारी कॉलेज में अगर आपका नाम आ जाता है लिस्ट में, तो आप वहाँ पर जाइएगा ना। अगर आप एस सी एस टी से हैं तो सात हज़ार या साढ़े सात हज़ार के बीच में पैसा लगता है, सात हज़ार से साढ़े सात हज़ार के बीच में। कहो किसके लिए? एस सी एस टी के लिए, ठीक है ना। अगर आप ओबीसी से हो या जनरल से हो, है ना, या एस सी एस टी को छोड़ के ऊपर किसी भी किसी भी कैटेगरी से हो ना, तो आपको ग्यारह हज़ार से लेके साढ़े ग्यारह हज़ार के बीच में पैसा लगेगा फर्स्ट ईयर का, ठीक है ना। तो आपने समझ गया यहाँ तक बात, है ना। अब बात करते हैं सेकेंड ईयर का। तो सेकेंड ईयर में फिर से एस सी एस टी वालों को पाँच से सात हज़ार के बीच में लगता है, और जो बच्चा ओबीसी से या जनरल से रहता है उनका सात से आठ हज़ार के बीच में लगता है। अगर मैं शॉर्टकट बोलूँ, देखो अगर आप एस सी एस टी में हो तो आपका दो साल का जो फी लगेगा ना वो पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में लगेगा, ठीक है ना।
पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के बीच में लगेगा। उसमें आपका रजिस्ट्रेशन है ना, एग्जाम फॉर्म सब कुछ हो जाएगा। और जो बच्चा ओबीसी से होंगे या जनरल वाले होंगे तो उनका दो साल का कोर्स मोटा मोटी मान लीजिए आपका है ना बीस हज़ार से लेके पच्चीस हज़ार के बीच में लगेगा, है ना। उसमें आपका registration, admission, exam form, first year का फ़ी, सेकेंड ईयर का फ़ी, सब फी आपको लग जाएगा, ठीक है ना। तो आपने यहाँ पे समझ गया सरकारी कॉलेज का फ़ी बहुत ही कम, आप किसी भी कैटेगरी से हो, शॉर्टकट समझो आपका बीस से लेके पच्चीस हज़ार के बीच में आपका है ना एडमिशन हो जाएगा, एग्जाम फॉर्म हो जाएगा, सब कुछ हो जाएगा, दो साल का कोर्स पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब बात करते हैं प्राइवेट कॉलेज की। अगर आपका प्राइवेट कॉलेज में नाम आता है तो कितना पैसा लगेगा, देखिए तो प्राइवेट कॉलेज का सरकारी फी मतलब सरकार की तरफ से निर्धारित किया गया एक लाख बीस हज़ार रुपया, कम से कम आपसे एक लाख बीस हज़ार रुपया दो साल के लिए लिया जाएगा। लेकिन कोई भी प्राइवेट कॉलेज एक लाख बीस हज़ार रुपया नहीं लेता है, वो लोग है ना थोड़ा सा अधिक लेता है। तो हर एक कोई भी प्राइवेट कॉलेज में आप एडमिशन करवाइएगा तो कम से कम आपका डेढ़ लाख तो लेगा, लेगा ही लेगा। वैसे ज़्यादातर कॉलेज में लगभग लगभग ना दो साल के कोर्स में ना वो लोग कितना पहुँचा देते हैं तो लगभग लगभग दो लाख के आसपास आपको पहुँचा देंगे, ठीक है ना। आप किसी भी कॉलेज में एडमिशन करवा लो, है ना, क्लास कुछ दिन आपको जाना ही पड़ेगा। सरकारी कॉलेज में करवाओगे फिर भी थोड़ा मोड़ा क्लास आपको जाना पड़ेगा, या प्राइवेट कॉलेज में जाओगे आपको फिर भी वहाँ पे क्लास जाना ही पड़ेगा। लेकिन फ़र्क इतना ही है कि अगर सरकारी कॉलेज में मतलब है ना अगर क्लास आप जाओगे तो आपको एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगता है, लेकिन अगर आप प्राइवेट कॉलेज में अगर बीच में अगर आप क्लास छोड़ देते हो तो आपको नहीं जाने के लिए भी एक्स्ट्रा पैसा वो लोग मांगेंगे, ठीक है ना। या तो बोलेंगे नाम काट देंगे, दीदी बहुत सारा मतलब आपको धमकी देंगे, और लास्ट में आपसे नहीं जाने के लिए भी आपसे बीस हज़ार चालीस हज़ार रुपया ना आपसे क्या कर ले जाएंगे, ईंट ले जाएंगे। तो ज़्यादा बेहतर होगा कि आप लोग बेहतर से तैयारी करिए, अच्छा नंबर लाइए और सरकारी कॉलेज में नाम लिखाने का सोचिएगा, है ना। लगभग लगभग हर एक डिस्ट्रिक्ट में सरकारी कॉलेज है, शायद एक या दो डिस्ट्रिक्ट में पूरे बिहार में सरकारी कॉलेज नहीं है, बाकी सभी सभी है ना सभी डिस्ट्रिक्ट में सरकारी कॉलेज है। डैट या बैट है, डैट मतलब जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है और बैट होता है जो ब्लॉक लेवल पे होता है, जो ग्रामीण क्षेत्रों में होता है, ठीक है ना। तो आशा करेंगे कितना फी लगता है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और डीएलएड संबंधी अगर आपको कोई भी जानकारी चाहिए ना तो आप लोग मुझे कमेंट करिएगा, आपको सारी जानकारी मिल जाएंगी, ठीक है ना। अगर आपने व्हाट्सएप ग्रुप नहीं ज्वाइन किया है तो कमेंट बॉक्स में मैंने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया, आप लोग वहाँ से ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है ना। और चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और हम लोग शाम में रोज सात साढ़े सात बजे लैब क्लास आते हैं, आप लोग लैब क्लास में भी जुड़िए, अपना बेहतर से बेहतर तैयारी करिए। Thanks for watching, फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, बेहतर स्टडी करते रहिए।